इस tutorial में हम ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। A coin is tossed 1000 times with the following frequencies. तो एक ये कॉइन था जिसको हमने टॉस किया 1000 टाइम्स, यानी कि टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स वो कितने हो गए हमारे 1000। ठीक है, हेड कितनी बार आया इसमें? हेड जो है वो इसमें आया 455 टाइम्स, और टेल कितनी बार आया? टेल्स 545 टाइम्स। अब वो कहता है compute the probability for each event. तो हमने इसकी Probability निकालनी है जिसको हम एक्सपेरिमेंटल Probability बोलते हैं, क्योंकि ये हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था उसके बेस पे हेड इतनी बार और टेल इतनी बार आया। इसके बारे में थोड़ा और जानना हो आपको तो जो लिंक मैं टॉप राइट कॉर्नर में दे रहा हूँ आप उसको देख सकते हो। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ईजी है। सबसे पहले आप लिखो कि पहला event E one, E one event क्या है कि हेड आया, ठीक है, ये एक इवेंट है, हेड का आना एक इवेंट है और टेल का आना एक इवेंट है। तो पहले इवेंट को मैं ई वन बोल देता हूँ, यानी कि हेड आया। तो probability of E one event, E one event मतलब हेड, मैं इसको Probability अंदर हेड भी लिख सकता हूँ, वो भी चलेगा। अदरवाइज नॉर्मली हम क्या करते हैं कि उसको एक नाम दे देते हैं, ई वन, ई टू या ई एफ जी, इस तरह से नाम दे देते हैं। ठीक है, तो probability of E one, probability अब क्या होगी, जितनी बार हेड आया यानी कि 455, इसको मैं टोटल नंबर ऑफ ट्रायल से डिवाइड कर दूं। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा 0.455। ओके, सिमिलरली दूसरे इवेंट को मैं बोल देता हूँ उसे ई टू, ई टू का मतलब क्या है कि टेल आया, तो इसका मतलब Probability ऑफ ई टू वो कितनी हो जाएगी, जितनी बार टेल आया 545 डिवाइडेड बाय 1000 मतलब 0.545। और यही आपका आंसर है। And that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.